नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। सिर्फ 10 मिनट में घुटने, हाथ, एड़ी और कमर के दर्द को जड़ से खत्म कर देगा आक। आप भी आजमाएं इस नुस्खे को। दोस्तों, आक जिसको मदार, आकड़ा, अर्क, अकद इत्यादि नामों से जाना जाता है, भारतीय चिकित्सा विज्ञान में अति प्राचीन काल से एक दिव्य औषधि की तरह काम करता है। इसके बारे में एक बात प्रचलित है कि ये सूर्य के तेज के साथ बढ़ता है और सूर्य के तेज कम होते होते इसका प्रभाव भी कम होता जाता है और बारिश के दिनों में इस पौधे का प्रभाव बिल्कुल खत्म जैसा हो जाता है। सूर्य के जितने नाम हैं उतने ही नाम आक के भी हैं। दोस्तों, वैसे तो इसकी 4 प्रजातियां पाई जाती हैं, मगर मुख्यतः 2 प्रजातियां ही पाई जाती हैं और 2 प्रजातियां अति दुर्लभ हैं और यह पौधा आपको कहीं भी खरपतवार में खड़ा हुआ मिल जाता है। इसके लिए आपको पैसों के खर्च करने की भी जरूरत नहीं होती। दोस्तों, वैसे तो आक ऐसा कोई रोग नहीं जिसमें इसका प्रयोग न हो। यह भयंकर से भयंकर रोग में भी अपना विशेष असर दिखाता है। लेकिन आज की इस वीडियो में हम इसके एक गुण जो शरीर के दर्द के बारे में है उस पर ही चर्चा करेंगे। इसमें ऐसे क्या गुण हैं जिस कारण से ये अति विशेष है। दोस्तों, आक में जो गुण है वो ऐसे रसायन हैं जो इसमें बहुत ही महत्वपूर्ण है। आक में ये सब रसायन होने के कारण इसमें शरीर में हर हिस्से के दर्द को हरने की क्षमता पाई जाती है। स्पेशली गठिया का दर्द, Arthritis का दर्द, कमर का दर्द, एडी का दर्द, यानी कोई भी मांसपेशियों और हड्डियों से संबंधित दर्द हो उसमें यह एक अचूक औषधि की तरह काम करता है। दोस्तों, इसका प्रयोग बताने से पहले मैं आपको इसके प्रयोग में एक सावधानी बताता हूं, क्योंकि आपको इसका प्रयोग करते समय इस सावधानी का जरूर पालन करना है। इसके प्रयोग को करने से पहले आप ये ध्यान दें कि इसके दूध की बूंद आंखों में नहीं जानी चाहिए, वरना आंखों में अंधापन आ सकता है। तो आइए दोस्तों जानते हैं आक के प्रयोग। एडी के दर्द में आक के 15 फूलों को एक कटोरी पानी में उबाल लीजिए। इसको उबालने के बाद फूलों को पानी को अलग कर लीजिए। अब इस पानी से जितना गर्म सह सके एडी को अच्छे से धुलाई करें। अभी इन फूलों को अच्छे से निचुड़ जाने के बाद कोई सूती कपड़े की सहायता से एडी पर बांध लो और इसके ऊपर से जुराब और जूते पहन लें। ये प्रयोग आपको 10 से 15 दिन लगातार करना है। काफी फर्क दिखने पर अगर जरूरत लगे तो इसको आप आगे भी कंटिन्यू कर सकते हैं। इसी में एडी के दर्द के लिए दूसरा प्रयोग, आक के पत्ते को तवे पर गर्म कर लीजिए। इस पर हो सके तो तिल का तेल लगाएं। अगर तिल का तेल ना मिले तो आप सरसों के तेल का प्रयोग करें। अभी इस पत्ते को किसी कपड़े की सहायता से एडी पर बांध दीजिए। अभी इसको किसी चीज से गर्म सिकाव कीजिए। किसी ईंट या पत्थर को चूल्हे पर गर्म कर लीजिए। इतना गर्म कीजिए जितना आप सहन कर सको। इसको अभी पत्ते के ऊपर से एडी पर सिकाव कीजिए। इससे पत्ते के अंदर रसायन जो होंगे वो एडी के दर्द वाली जगह तक अंदर तक चले जाएंगे और वहां पर तुरंत ही आराम का एहसास होगा। ये प्रयोग भी आप 10 से 15 दिन करें। काफी फर्क दिखने पर अगर जरूरत लगे तो आप आगे भी कंटिन्यू कर सकते हैं। तीसरा प्रयोग, ये आक का दूध निकालकर इसको एडी पर अच्छे से रगड़ें। इतना रगड़े कि ये अंदर तक अवशोषित हो जाए। थोड़े दिन ऐसा करने से आपको आराम मिल जाएगा। एक बार में ही ये तुरंत असर दिखाता है। दूसरा, घुटनों के दर्द के लिए। घुटनों के दर्द में दोपहर में आक की ताजा डंडी से दूध निकालकर इसको हल्के हाथ से सर्कुलर मोशन में मालिश करनी है जब तक ये पूरा अवशोषित न हो जाए। ऐसा दिन में 2 बार करें। ये प्रयोग भी आप 10 से 15 दिन करें। काफी फर्क दिखने पर अगर जरूरत लगे तो इसको भी आप आगे कंटिन्यू कर सकते हैं। आक के ताजा पत्तों को तवे पर हल्का गर्म करें और उसके ऊपर सरसों या तिल का तेल लगाएं। अब आप घुटनों पर किसी सूती कपड़े की सहायता से बांध लें और फिर इसका सिकाव करें। इससे भी आपको पहले ही दिन से आराम दिखाई देगा। अब जानते हैं प्रयोग कमर के दर्द के विषय में। आक के दूध को थोड़े काले तिलों के साथ खूब खरल कर लें। जब यह पतला लेप सा हो जाए तो उसे गर्म करके दर्द वाले स्थान पर लगाकर अच्छे से मालिश करें, जिससे ये तेल हमारे शरीर द्वारा ऑब्जर्व हो जाए। इसके बाद आक के पत्ते पर तिल का तेल या सरसों का तेल चुपड़कर तवे पर गर्म करके इसको दर्द वाले स्थान पर बांध दें। इससे आपको शीघ्र ही लाभ होगा। दोस्तों, एडी का दर्द हो, घुटनों का दर्द हो या किसी भी तरह का कमर का दर्द हो, इसमें ये एक रामबाण औषधि की तरह काम करता है और आपका दर्द पहले प्रयोग से ही बिल्कुल जड़ से गायब हो जाता है। दोस्तों, अगर मैं बात करूं किन रोगों में ये काम नहीं करेगा, किन दर्दों में ये काम नहीं करेगा, तो उनके बारे में भी मैं आपको बता देता हूं। अगर दर्द एनीमिया की वजह से हो तो ये नुस्खे काम नहीं करेंगे। अगर दर्द फ्रैक्चर की वजह से हो तो ये बिल्कुल धीरे धीरे असर करेगा। इसके अलावा कैल्शियम की कमी के साथ अगर आपका दर्द हो तब भी ये धीरे धीरे आराम करेगा। तो दोस्तों, आप भी इस नुस्खे को आजमाकर अपने दर्द को 10 मिनट में बिल्कुल गायब कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम जबरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।